हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं रेलवे अप्रेंटिस की बड़ी खबर आ गई है। secr Raipur division से लगभग लगभग यहाँ पे बयालीस बयालीस सौ छात्रों का सिलेक्शन हुआ है, मेरिट लिस्ट जारी हो गई है। आपको लिस्ट में अपना नाम कैसे चेक करना है, ठीक है। एक्ट अप्रेंटिस में बड़ी भी खबर है, जैसे कि आप लोग यहाँ से अप्रेंटिस करने हैं तो आगे आने वाले में क्या फायदा आप लोगों को मिलने वाला है वो सभी हम डिस्कस करेंगे। साथ में डीवी का क्या इंस्ट्रक्शन है, डीवी में क्या लेकर जाना है, कब जाना है और कैसे जाना है, सारी चीजें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले चलिए railway apprentice को जिंदाबाद करना है, यानी कि जो भी कैंडिडेट यहाँ से अप्रेंटिस करते हैं उनको रेलवे से अप्रेंटिस करने के बाद उनको फायदा दिया जाता है, ठीक है। जैसे कि बीस परसेंट का छूट रेलवे ग्रुप डी में दी जाती है, साथ में यहाँ पे पीईटी यानी कि फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट से एग्जेम्प्टेड रखा जाता है, यानी कि फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट यानी कि रनिंग में आप लोगों को छूट दी जाती है, यानी कि रनिंग आप लोगों को नहीं करना होता है जो भी रेलवे से अप्रेंटिस करते हैं। तो चलिए इन बयालीस सौ छात्रों का सिलेक्शन लिस्ट आप लोग कहाँ से डाउनलोड करेंगे मेरिट लिस्ट को, उसको मैं बता देता हूँ। यह मेरिट लिस्ट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल Success Career में मिल जाएगा। यह Success Career ऑलरेडी 12,300 से अधिक कैंडिडेट को यहाँ पे लाभ पहुंचा रहा है, तो आप भी इसमें ज्वाइन हो जाइए। और जितने भी आप लोग को सिलेक्शन अप्रेंटिस से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है इस टेलीग्राम चैनल में आप लोगों को मिलेगा। और देखिए यदि आप आईटीआई कर चुके हैं, किसी टेक्निकल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आप Success Career मोबाइल ऐप को डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा। यहाँ पे आप लोग को कोर्सेज मिलेगी, आईटीआई कोर्सेज मिलेगी, सीआईटीएस कोर्स मिलेंगी, साथ में यहाँ पे आपको पेड टेस्ट सीरीज, ई बुक और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिलेगा। आल कोर्सेज में जैसे देखिए राजस्थान इंस्ट्रक्टर हो गया, आईटीआई की थ्योरी हो गई, एमपी पीजीसीएल का वेल्डर का प्लांट ऑपरेटर का हो गया, सीआईटीएस एंट्रेंस एग्जाम हो गया, तो अन्य टेक्निकल एग्जाम की तैयारी इस Success Career ऐप में आप लोगों को मिल जाएगा। तो यहाँ से आप लोगों को क्या करना है कि secr Raipur division से डीवी की नोटिस है, इसको डाउनलोड कर लेना है और यहाँ पे आप लोगों को मेरिट लिस्ट डाउनलोड कर लेना है। मैं यहाँ पे आप लोगों को ओपन करके दिखा देता हूँ मेरिट लिस्ट को, ठीक है। मेरिट लिस्ट आप भी ऐसे ही डाउनलोड कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने रायपुर एससीआर डिवीजन, ठीक है, secr Raipur division से ये जो मेरिट लिस्ट जारी की गई इसको मैंने डाउनलोड कर लिया। यहाँ पे आप लोग को देखेंगे तो यहाँ पे सीरियल वाइज मिलेगा, एप्लीकेशन नंबर मिलेगा, अपॉर्चुनिटी यानी कि किसी भी ट्रेड में हुआ है वो, उसके बाद आपका कैंडिडेट का नाम होगा, उसके बाद ईमेल आईडी होगी और यहाँ पे डीवी डेट होगा। ये मेरिट लिस्ट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगा। और इसमें टोटल कितने लड़कों का सिलेक्शन हुआ है मेरिट लिस्ट में जारी हुआ है तो वो देख लीजिए। टोटल यहाँ पे बयालीस सौ कैंडिडेट को यहाँ पे मेरिट लिस्ट में जारी किया गया है, ठीक है, अलग अलग ट्रेड में। और डीवी भी डेट आप लोगों को जो चलने वाली है इक्कीस मई से लेकर तीस मई दो हज़ार चौबीस तक चलने वाली है, ठीक है। तो इससे पहले आप लोगों को सभी डॉक्यूमेंट को बनवा लेना है। आज अभी दस मई है, आपके पास अभी ग्यारह बारह दिन समय है। जो भी डॉक्यूमेंट है वो मैं आप लोगों को डिस्कस करूंगा और इंस्ट्रक्शन क्या क्या फॉलो करना है। अगर आप इन इंस्ट्रक्शन को फॉलो नहीं करेंगे तो डीवी से बाहर कर दिए जाएंगे, फिर आपको दोबारा बनवाना पड़ेगा या रिजेक्ट कर दिया जाएगा, तो वो आपको इतनी दूर अगर आप लोग जा रहे हैं तो कोई परेशानी ना हो, डायरेक्ट आप लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाए, ठीक है। तो चलिए हम उसको डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, फिर आपको टेलीग्राम चैनल में आ जाना है और यहाँ पे आप लोग को SECR Raipur apprentice DV notice को ओपन करना है। मैं चलिए इसको भी ओपन करके आप लोगों को सामने दिखा देता हूँ क्या क्या इंस्ट्रक्शन है, क्या क्या इंस्ट्रक्शन आप लोगों को फॉलो करना है। तो सबसे पहले देखिए ये कहाँ से आया हुआ है, तो SECR यानी कि south east central railway Raipur division से ये आया हुआ है, जो कि 8 मई 2024 को ये डीवी के लिए जारी हुआ है। इसमें क्या बोला गया है, provisional list of candidate suitable for document verification for engagement of act apprentice under apprenticeship act 1961 and apprenticeship rule 1962 in SCR Raipur division, Raipur division and wagon repair shop repair for the year 2024 to 25। यानी कि प्रोविजनल लिस्ट जारी किया गया है, जो भी सुटेबल कैंडिडेट है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए उनको बुलाया गया है, ठीक है, 2024 और 25 रायपुर डिवीजन से अप्रेंटिस करने के लिए। यहाँ पे देखिए नोटिस में क्या लिखा हुआ है, तो notification was issue on 2/4/2024 for engagement for 844 and 269 act apprentice in Raipur division. यानी कि यह नोटिफिकेशन दो दो चार दो हज़ार चौबीस को 844 तथा दो सौ उनहत्तर एक्ट अप्रेंटिस पोस्ट के लिए यहाँ पे इंगेजमेंट के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया था, जो कि रायपुर डिवीजन से था respectively. The application in this regard has been called thoroughly online mode. यह जो एप्लीकेशन आया था ऑनलाइन मोड आया था, जिसका लास्ट डेट 1 मई 2024 called through online mode for which last date was fix 1/5/2024, जिसको 1/5/2024 तक फिक्स की गई थी। अब यहाँ पे प्रोविजनली मेरिट लिस्ट जारी कर दिया गया है, जो कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग है, जो कि पाँच टाइम पाँच गुना वैकेंसी को बुलाया गया है। जैसे कि यहाँ पे डीआरएम में 844 पोस्ट आया था और डब्ल्यूआरएस में दो सौ उनहत्तर पोस्ट आया था। तो इन सभी को मिलाकर अगर हम लोग जोड़ेंगे 844 प्लस दो सौ उनहत्तर तो कितना हो जाएगा, नौ चार तेरह के तीन हासिल लगा एक, छः चार दस, एक ग्यारह के एक हासिल लगा है, आठ दो दस, एक ग्यारह, ग्यारह सौ तेरह लगभग लगभग पोस्ट के लिए यहाँ पे बयालीस सौ कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये आ, आप लोगों को मेरिट लिस्ट हमने बता दिया कहाँ से डाउनलोड करना है, नाम चेक कहाँ से करना है वो दिया हुआ है, तो टेलीग्राम चैनल में मैंने डाल दिया है। अब देखिए जिनका भी सीरियल नंबर 1 से लेकर 600 है उनको डीआरएम बुलाया गया, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उनका 1 मई 2024 को होने वाला है। ऐसे ही जिनका 601 से छः बारह सौ सीरियल नंबर है, आप सीरियल नंबर अपना देख लीजिएगा, उनको 22 मई को बुलाया गया है। 1201 से लेकर 1800 यहाँ पे 24 मई को बुलाया गया है। 1800 से 2400 कैंडिडेट को 27 मई को बुलाया गया है। 2400 से 3000 कैंडिडेट को 28 मई को बुलाया गया है और 3101 से 3600 कैंडिडेट को 29 मई को बुलाया गया है। और यहाँ पे देखेंगे 3601 से 4200 कैंडिडेट को यहाँ पे तीस मई को बुलाया गया है। फिर यहाँ पे देखेंगे एक से एक छः सौ पचहत्तर इकतीस मई को बुलाया गया है। ये उन कैंडिडेट का है जो जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन छूट जाता है लगभग लगभग उनके। फिर छः सौ छिहत्तर से तेरह सौ पैंतालीस, नहीं ये डब्ल्यू आर एस वाले कैंडिडेट है ना, ये डी आर एम वाले थे, तो एक से लेकर छः सौ पचहत्तर कैंडिडेट डब्ल्यू आर एस वालों के लिए इकतीस मई को बुलाया गया है और छः सौ छिहत्तर से तेरह सौ पैंतालीस वाले कैंडिडेट को तीन जून को बुलाया गया है, ठीक है। और जो भी P W D ex serviceman E W S quota candidate है उनको छः जून 2024 को बुलाया गया है। और कहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको जाना है, तो community hall behind division railway hospital, W R S colony, S C R railway Raipur, pin code उनचा उनचास दो डबल जीरो नौ पे जाना है ये। और टाइम क्या रहेगी, सुबह दस बजे से शाम पाँच बजे तक आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जाके करवा लेना है। अब देखिए यहाँ पे candidate should report for DV only on the date mention, यानी कि जिस डेट को आपको बुलाया गया है उसी डेट को आपको पहुंचना है, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है जो कि आप लोगों को मैं यहाँ पे डिस्कस करना चाहता हूँ। यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन रेलवे ने क्या दिया है, तो बोला रहा है बोल रहा है कि जो मेरिट लिस्ट बनाई गई है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए provisionally prepare based on the data fill, यानी कि जो आपने डाटा फिल किया है ऑनलाइन एप्लीकेशन में उसी के हिसाब से यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए मेरिट लिस्ट बनाई गई है। इसमें कोई भी कैलकुलेशन कन्वर्जन नहीं हुआ है, ठीक है, परसेंटेज में। और उसके बाद दूसरा बोला जा रहा है final merit list offer will be send after verification of original certificate and subject to found correct in all respect. बोला जा रहा है कि जो फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी ज्वाइनिंग के लिए वो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ओरिजिनल सर्टिफिकेट चेक करने के बाद भेजा जाएगा, ठीक है, फाइनल मेरिट लिस्ट। उसके बाद अगला जो नोटिस जारी हुआ है, अगला नोटिस ये कह रहा है कि अगर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान रेलवे एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन कोई भी रॉन्ग इन्फॉर्मेशन पाते हैं, कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन पाया जाता है जो भी आप एप्लीकेशन में भरे थे, तो उनको अधिकार होगा कि आपको डिस्चार्ज कर दें, आपके सिलेक्टेड कैंडिडेट को किसी भी स्टेज में क्या कर दे, ट्रेनिंग के दौरान भी आप लोगों को डिस्चार्ज कर सकता है, यानी कि हटा सकता है, ठीक है। उसके बाद अगला बोला जा रहा है candidate are advised to get the various document in the support of their qualification, community disability issue by the competent authority in the prescribed format as indicated above notification. If failure to produce of the document the candidate will be cancelled, ठीक है। आगे अब देखिए जो भी बोला जा रहा है कि जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप कराएंगे उसमें सपोर्टिव क्वालिफिके सपोर्टिव डॉक्यूमेंट जैसे कि आप लोग अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन की सर्टिफिकेट, ठीक है, कास्ट सर्टिफिकेट, आईटीआई की मार्कशीट सर्टिफिकेट, सभी ओरिजिनल लेकर जाइएगा, फोटो ले लीजिएगा, आधार कार्ड ले लीजिएगा, कोई भी चीज़ छूटना नहीं चाहिए, ठीक है। और उसके बाद आपको सारा डॉक्यूमेंट लेकर ही जाना है। अगर आपको कहीं से भी कोई दिक्कत आती है तो कैंसिल कर दिया जाएगा, वही बोल रहा है। Mere enlist in the above provisional list confer no right for further consideration for engagement if the candidature and relaxation claim could not be established as desired. यानी कि जो भी आप फॉर्म इंगेजमेंट के लिए भरे हैं उसमें कोई भी चीज़ गलत पाया जाता है तो आपको रिलैक्सेशन भी नहीं मिलेगा। Candidate will have to produce hard copy of their online application at the time of document verification and same will be written in the office. आपको जो ऑनलाइन एप्लीकेशन भरे थे उसका आप लोगों को क्या करना है, हार्ड कॉपी निकलवा कर लेकर जाना है, ठीक है। उसके बाद बोला जा रहा है candidate should bring all educational certificate, latest community certificate and list three passport size photograph for the document verification. Document verification के लिए आपको सभी एजुकेशनल सर्टिफिकेट जैसे कि टेंथ का मार्कशीट सर्टिफिकेट ले लीजिएगा, आईटीआई का मार्कशीट सर्टिफिकेट ले लीजिएगा, ये लेकर जाना है। Community certificate OBC SC ST जो भी है आप उसका सर्टिफिकेट ले जाइएगा, ईडब्ल्यूएस है तो ईडब्ल्यूएस का। और कम से कम तीन पासपोर्ट साइज फोटो मांगा है तो आप तीन नहीं कम से कम दस रख लीजिए, आपको अभी आगे और भी काम आएंगे। वहाँ भी अगर मान लीजिए कि तीन से अधिक मांग देता है तो कहाँ आप अपना फोटो निकलवाने जाएंगे, तो दस अपने घर से ही लेकर जाइएगा। उसके बाद candidate should also bring copy of one set of all certificate self attested, the same will be written by office. यानी कि जो भी आप फोटो कॉपी ले जाएंगे उस पर आपको सेल्फ अटेस्टेड करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद candidate are advise to medical certificate at the time of document verification, the medical certificate should be signed by government authority. देखिए आपको मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा कर ले जाना है और ये गौर मैंने एस मेडिकल सर्टिफिकेट का वीडियो बनाया है, आप वीडियो सेक्शन में उसको देख जाइएगा, ठीक है। तो मेडिकल सर्टिफिकेट को मैंने आप लोगों को टेलीग्राम चैनल में ही डाला है, वहाँ से आप लोग, चलिए मैं दिखा देता हूँ मेडिकल सर्टिफिकेट को। देखिए अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ ना, तो यहाँ पे महिंद्रा में जैसे ही नोटिस प्लेसमेंट का आया वो नोटिफिकेशन डाल दिया गया है, तो आप लोग इसको जरूर ज्वाइन करिएगा। अब देखिए मैं मेडिकल सर्टिफिकेट के लिए बता रहा था, तो यहाँ पे फाइल में आना है और यहाँ पे देखिए मैं डाल दिया हूँ S E C R medical certificate form, इसको आप लोग जरूर डाउनलोड कर लीजिए। इंस्ट्रक्शन में ये भी बोला जा रहा है कि आपका डेट, टाइम और वेन्यू डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए चेंज नहीं की जाएगी, याद रखिएगा। No daily allowance, conveyance allowance और ट्रेवलिंग अलाउंस, यानी कि आपको कोई भी डेली अलाउंस हो गया, डीए अलाउंस हो गया, कन्वेंस अलाउंस हो गया या ट्रेवलिंग अलाउंस, आपको कुछ भी नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो ये सारे आप लोगों को इंस्ट्रक्शन फॉलो करना है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और आपको सारे डॉक्यूमेंट को तैयार रखना है। Candidate should be ready if required to stay for more than one day from the date of the stipulated document verification. यदि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में एक दिन से अधिक समय लगता है तो आपको खुद ही रहने खाने पीने का इंतजाम करना होगा, ठीक है। ये आप लोगों को Nikita Agarwal, assistant professional officer, senior division personnel officer, ये आप लोगों को ये नोटिस जारी कर की है। और यहाँ पे आप लोगों को सारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड इंस्ट्रक्शन पता चल गया होगा। तो आप लोग अभी तक अगर मेरिट लिस्ट में नहीं देखे हैं तो मेरिट लिस्ट को देख लीजिएगा। और अगर अदर डिवीजन से भी आप अप्रेंटिस के लिए अप्लाई किए हैं तो टेलीग्राम चैनल में अवश्य ज्वाइन रहिए। यहाँ पे सारे इन्फॉर्मेशन आप लोगों को पीडीएफ वगैरह, लिंक वगैरह मिलती रहेगी टाइम टू टाइम, तो आप लोगों को सारे अपडेट मिलते रहेंगे। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।